हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स आज हम अपना कंटिन्यू करेंगे कॉस्ट अकाउंटिंग का Chapter Process Costing। इसकी मैंने अभी तक आपको चार क्लासेस के अंदर कुछ क्वेश्चंस करा दिए हैं जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हैं। आज उसके आगे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंटिन्यू करते हैं। तो चलिए फिर करते हैं आज की क्लास स्टार्ट। आज की क्लास के अंदर मैं आपको एक नया, एक नया पॉइंट सिखाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको स्पेशली स्टॉक के बारे में बताऊंगा कि अगर प्रोसेस में ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दे रखा हो तो क्या करते हैं। चैप्टर का नाम मैंने लिखा हुआ है, बुक मैंने लिखी हुई है, महेश्वरी एंड मित्तल यूज करते हैं हम लोग। लास्ट क्लास के अंदर मैं आपको दिखा देता हूं, लास्ट क्लास के अंदर मैंने ऑनर्स की बुक से जो क्वेश्चन किया था वो 12 नंबर किया था, प्रोग्राम की बुक से जो मैंने क्वेश्चन किया था वो 18 नंबर किया था। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आज प्रोग्राम की बुक से हम 19 करेंगे और ऑनर्स की बुक से 13 करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूं पहले। ये क्वेश्चन है हमारे पास प्रोग्राम की बुक से, आप देख सकते हैं। यह नाइन, नाइन पॉइंट वन नाइन, ये वाला क्वेश्चन हम करेंगे जिसमें वेस्टेज 2%, 5% एंड 10% है। और उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूं ऑनर्स की बुक भी, ये देखिए, यहां से देख लीजिए, ये देखिए, ये रहा 9.13, सेम क्वेश्चन है, उसमें 19 नंबर है प्रोग्राम का, ऑनर्स में 13 नंबर है, 2, 5 एंड 10% वेस्टेज दे रखी है हमारे को। ठीक है, चलिए फिर क्वेश्चन करते हैं। इससे पहले मैं क्वेश्चन पढ़ूं, आपको यहां पर मैं चीज दिखाना चाहूंगा। ये क्या है, देखिए स्टॉक ओपनिंग भी गिवन है और क्लोजिंग भी गिवन है, ए बी सी। जब हमें स्टॉक की वैल्यू गिवन होती है तो हमें एक चीज को हमेशा याद रखना है कि स्टॉक अगर हमारे पास है तो उसके लिए हमें स्टॉक अकाउंट भी बनाना पड़ता है, और तीनों का बनेगा, मतलब प्रोसेस ए का बनेगा पहले प्रोसेस ए अकाउंट, फिर उसका स्टॉक अकाउंट, फिर प्रोसेस बी अकाउंट, फिर बी का स्टॉक अकाउंट, फिर प्रोसेस सी और सी का स्टॉक अकाउंट, ऐसे करके सारे के सारे हमारे को ये बनाने पड़ेंगे। उसके बाद इसमें काफी सारे अकाउंट्स बनते हैं, एक एक करके करेंगे समझ में आ जाएगा। Normal wastage, abnormal wastage, abnormal effective, सब कुछ बनेगा इसमें। तो एक क्वेश्चन है आपको, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये वाला, देखेंगे। जैसे मैंने बताया कि ये क्वेश्चन है हमारे पास 9.13, ये तो है ऑनर्स के अंदर, और 9.19 ये है प्रोग्राम की बुक में। ठीक है, मैंने दोनों ही लिख दिए हैं ताकि किसी बच्चे को कोई दिक्कत ना हो। कॉमन टॉपिक है, करना सबको ही है। अब मैं एक बार आपको जरा क्वेश्चंस पूरा का पूरा पढ़ के बता देता हूं।
हमारे पास तीन प्रोसेस है ए बी सी, जिसके अंदर वेस्टेज दे रखे, नॉर्मल वेस्टेज है वो 2%, 5% एंड 10% है। आप क्वेश्चन पढ़ भी सकते हैं पूरा पढ़ना चाहें तो। ये देखिए आपकी स्क्रीन पर मैंने पूरा का पूरा क्वेश्चन लगा दिया है। वैसे तो सभी की बुक में एक क्वेश्चन है, फिर भी आप क्वेश्चन देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पर है। स्क्रीनशॉट लेना चाहिए स्क्रीनशॉट ले लें। जो हमारी वेस्टेज है वो रियलाइज होगी ए और बी की होगी एक रुपए के अकॉर्डिंग और सी की होगी फोर रुपीज के अकॉर्डिंग। याद रखना ए एंड बी की जो वेस्टेज है वो वन रुपीज पर यूनिट के अकॉर्डिंग है और सी की जो है वो फोर रुपीज के अकॉर्डिंग है। उसके बाद कंपनी ने जुलाई मंथ की अदर इंफॉर्मेशन गिवन है, वो ये वाली गिवन है। इनपुट है हमारे पास 2000 units at the rate of 8 के अकॉर्डिंग, तो ये हो गया इनपुट यूनिट्स में और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा रुपीज में अमाउंट 16,000। तीन एक्सपेंसेस है, मटेरियल कंज्यूम, डायरेक्ट लेबर और वर्क्स ओवरहेड। वर्क्स ओवरहेड कहते हैं हम फैक्ट्री ओवरहेड को। तीनों के अलग अलग गिवन है। आउटपुट दे रखा है 1950 ए का, 1925 बी का और 1590 सी का। स्टॉक गिवन है मुझे 200, 150, 300, 400, 500 एंड निल, उसको छोड़ दिया। दे रखा है stock valuation on first July as per unit दे रखी है 1927 एंड 36.5। ये हम जब ओपनिंग स्टॉक लेंगे तो इसका यूज बता दूंगा कैसे होगा। आपने अकाउंट बनाना है और दे रखा है यहाँ पे stock on thirty first July are to be valued at cost as shown by month production account. इसका क्या मतलब है ये लिख के बताऊंगा तो शायद ज्यादा अच्छा समझा पाऊंगा, तो ये उसी टाइम पे आपको मैं बता दूंगा। चलिए फिर करे, करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट। देखिए सबसे पहले हमारे पास जो जो इंफॉर्मेशन गिवन है हम उस उसको लिख लेते हैं। सबसे पहले है मेरे पास टू इनपुट, टू इनपुट, इनपुट कितना है मुझे साफ साफ मेंशन है 8, इनपुट है 2000 यूनिट्स, 8 के अकॉर्डिंग है तो 16,000 का ये हो गया इनपुट, ठीक है। इसके बाद है अगर हम बात करते हैं एक्सपेंसेस दे रखे हैं मुझे टू मटेरियल, मटेरियल है मेरे पास 8000 रुपीस का प्रोसेस ए का, टू लेबर जिसे आप डायरेक्ट लेबर भी कह सकते हैं वो है 12,000 का। इसके बाद टू वर्क्स एक्सपेंसेस, वर्क्स एक्सपेंसेस दे रखे हैं मुझे टू थाउजेंड रुपीज के। ये मुझे सबसे पहले इंफॉर्मेशन गिवन है, वो मैंने लिख ली। इसके बाद हम देखते हैं, यहाँ पर आ जाएगा हमेशा की तरह by normal wastage. Normal wastage कितने की है वो दे रखा है इनपुट, इनपुट है मेरे पास दो हज़ार और प्रोसेस ए के अंदर है टू परसेंट वेस्टेज, तो दो हज़ार का दो परसेंट हो गया फोर्टी यूनिट्स। और ये दे रखा है एट द रेट ऑफ कितने के अकॉर्डिंग है, वन के अकॉर्डिंग, तो ये यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद ये हम हमेशा करते हैं ऐसे ही, ठीक है। इसके बाद अब हमें चेक करना पड़ेगा ये कितना दे रखा है टू थाउजेंड और वेस्टेज दे रखी है टू थाउजेंड है, वेस्टेज है फोर्टी, तो कितना बच गया टू थाउजेंड माइनस फोर्टी मतलब नाइनटीन सिक्सटी, जबकि आउटपुट दे रखा है नाइनटीन फिफ्टी, तो इसका मतलब टेन यूनिट्स और वेस्ट हो गई, उसे हम बोल देंगे बाय एबनॉर्मल वेस्टेज। और ये मेरा कहीं ना कहीं बैलेंसिंग फिगर का काम करता है। कितनी यूनिट्स हैं, टेन यूनिट्स। और इसके बाद दे रखा है मुझे, अच्छा अब इसके बाद यहाँ पे ना एंट्री को समझना, क्योंकि यहाँ से मुझे हमने अकाउंट बनाया है ए का स्टॉक, तो यहाँ पे ना लिखेंगे जब हम ट्रांसफर करते हैं तो ट्रांसफर किस नाम से करेंगे वो यहाँ पे आपको देखना है, वो करेंगे बाय प्रोसेस ए स्टॉक के नाम से करेंगे हम, ये वाला प्रोसेस ए स्टॉक के नाम से ट्रांसफर कर देंगे। कितना वो दे रखा है नाइनटीन फिफ्टी, और ये हमारा अकाउंट यहाँ पर हो जाएगा क्लोज। अब देखते हैं इसके बाद क्या है, यहाँ पर है abnormal wastage per unit cost, जैसे हम हमेशा निकालते हैं वैसे निकालेंगे, इन सबका ऐड किया माइनस ये कर देंगे, तो कितना आ गया sixteen plus twenty four, twenty four plus twelve, thirty six, thirty eight, तो ये आ गया थर्टी एट माइनस में कर दिया फोर्टी और डिवाइडेड बाय आ गया टू थाउजेंड माइनस का फोर्टी, तो ये आ गया thirty seven nine sixty divided by one nine six zero. तो किस रेट के अकॉर्डिंग आएगा ये अब हमें चेक करना पड़ेगा।
Thirty seven nine sixty divided by ये आ गया नाइनटीन सिक्सटी, तो रेट आ गया nineteen three six seven point में है ये वाला, हमारा राउंड ऑफ करना पड़ेगा। एक बार इनका देख ले इन्होंने, ठीक है, तो ये था 19.37 कर लेते हैं अप्रॉक्स, ये हमने राउंड ऑफ कर लिया है, ठीक है। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करें तो मैंने आपको पहले ही कहा था, हम अगर इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें पॉइंट में नहीं लिखेंगे, यहाँ पे एग्जैक्ट लिखेंगे। अगर मैंने करा है 19.37 मल्टीप्लाई बाय 10 किया तो ये आ गया 193.7, तो राउंड ऑफ करके हम इसको लिख देते हैं 194, ये तो आ गया 194 आ गया। अब बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे तो बैलेंसिंग फिगर ये हो जाएगा 2000 और इसका टोटल क्या तो आ गया 38, ये भी आ गया 2000 और ये आ गया 38। अब बैलेंसिंग फिगर निकाले तो कितना हो जाएगा, 38,000 माइनस का 40 और माइनस का 194, तो ये बच गया three double seven double six, three double seven double six ये बच गया, ठीक है, three double seven double six बच गया। अब यहाँ पे ना आपको एक पॉइंट और लिखना है, वो याद रखना। यहाँ पर ना इसकी एक यूनिट की कॉस्ट लिख लेना, क्योंकि वो काम आएगी हमारे को। एक यूनिट की कॉस्ट कैसे लिखेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। इसको इससे डिवाइड कर दो तो आपकी यहाँ पे जो अमाउंट आएगा ये वाला, वो पता चल जाएगा क्या आएगा। देखो यहाँ से यहाँ से डिवाइड करते हैं, वो आ गया 37766 डिवाइडेड बाय 1950, तो ये आ गया 19.367 आया है। तो मैं राउंड ऑफ करके कर दूं 19.367 ही चलो लिख देते हैं राउंड ऑफ करके, पॉइंट के बाद 3 डिजिट में लिख दिया। क्लियर हो गया होगा ये वाला जो मैंने आपको बताया है। इसका ये वाला अभी तक हम नहीं लिखते थे, इस बार लिखा है। उसका कारण ये है कि क्योंकि हमारे को बनाना पड़ रहा है स्टॉक अकाउंट और स्टॉक में मेंशन किया गया इस रेट का, तो इसलिए हमने यहाँ पे किया है। अब देखते हैं क्या होगा इसके बाद। अब इसका स्टॉक बनाएंगे। देखिए स्टॉक में सबसे पहले लिखते हैं हम ओपनिंग, जैसे लिखते हैं टू बैलेंस BD, to balance BD. अब बैलेंस बीडी कितना दे रखा है क्वेश्चन में, हमें दे रखा है 200 यूनिट्स 9 के अकॉर्डिंग। तो ये आ गया 200 यूनिट्स 9 के अकॉर्डिंग है, 200 यूनिट्स है हमारे पास 19 के अकॉर्डिंग। मैं आपको दिखा देता हूं एक बार, यहाँ पे एक बार देख लीजिए आप, ये है 200 यूनिट्स 19 के अकॉर्डिंग, 300 यूनिट्स 27 के अकॉर्डिंग, 500 यूनिट्स 36.5 के अकॉर्डिंग। ये आपकी मैंने स्क्रीन पर आपको दिखा दिया है, ये जो ओपनिंग स्टॉक है ये वाला, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग। तो अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर 3800 का ये हो गया 19 के अकॉर्डिंग। अब इसके बाद ये जो ट्रांसफर होके आया है ये यहां पे लिख लेंगे हम लोग, ये वाला लिख लेते हैं हम टू प्रोसेस ए के नाम से, ये वाला, ये, ये वाला, ये ट्रांसफर होके आया ना, ये यहां पे लिख लेते हैं कितना, 1950 और 37766 के अकॉर्डिंग ये मेरा ट्रांसफर होके मैंने यहां पर लिख लिया है। अब क्वेश्चन में बोला गया है कुछ तो चला जाएगा प्रोसेस बी के नाम से, ये तो हम लिख लेते हैं बाय प्रोसेस बी के नाम से, ये तो बी में शिफ्ट हो गया, ठीक है। कितनी यूनिट्स गई है वो निकालना पड़ेगा और यहां लिख देंगे हम बाय, ये वाला है बैलेंस सीडी। अब बैलेंस सीडी कितना है यूनिट्स में आपको बता देता हूं। बैलेंस सीडी का है मेरे पास फिफ्टी, 150 यूनिट्स मुझे गिवन है बैलेंस सीडी। और ये जो रेट है ना, ये वाला रेट, ये रेट हम यहां से ले लेंगे, ये वाला 19.367 वाला रेट ये यहां से ले लेंगे, क्योंकि यही पॉइंट हमें क्वेश्चन में बोला गया है। मैं आपको लाइन पढ़ के दिखा देता हूं एक बार क्वेश्चन में जो हमें बोला गया है वो यहां देखेंगे। Stock on 31st July 2000 are to be valued at cost as shown by the month production. तो मंथ प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो यही है, ये जो है ये आपकी मंथ प्रोडक्शन कॉस्ट है और वो थी 19.367 पर यूनिट, और मैंने उसी से इसको मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। 150 जो क्लोजिंग बचा उसी को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा 150 इंटू में 19.367, ये आ गया 2905 आ गया। ये आ जाएगा मेरे पास, मैं चेक कर लूं एक बारी, बिल्कुल ठीक है। ये तो आ गया मेरे पास 2905। अब जो बैलेंसिंग फिगर बचेगा वो हम यहां लिख देंगे।
अब जो बैलेंस इन फिगर बचेगा वो हम यहाँ लिख देंगे। ये आ गया एक तरीके से मेरा बैलेंस इन फिगर, ये बैलेंस इन फिगर आ गया। यहाँ पर कितना बच गया, ये आ जाएगा 2150 और इसका अमाउंट लिख दिया 3800 प्लस 37766, तो आ गया 41566, ये आ गया 2150। तो बैलेंस इन फिगर यहाँ पे दिख ही रहा है, तो एग्जैक्ट 2000 ही आ गया और अमाउंट आ गया 41566 और इसमें से माइनस कर दिया 2905, तो बच गया मेरा आंसर, ये बच जाएगा 38661, 38661 ये बच गया। और यहाँ पर हमने कर दिया अपना अकाउंट क्लोज। तो पहला जो हमारा था प्रोसेस और उस प्रोसेस से बना स्टॉक, और आप देखेंगे ना अभी तक हम क्या करते थे, ये अमाउंट, ये वाला जो था अमाउंट, ये प्रोसेस बी में शिफ्ट करते थे। नहीं, यहां पर ये वाला जो निकाला है, ये जो मैंने रेड कलर से बनाया है, ये वाला जो है हम शिफ्ट करेंगे नेक्स्ट वाले में। समझ में आ गया? चलिए अब प्रोसेस बी बनाएंगे, फिर बी का स्टॉक बनाएंगे। तो अकाउंट थोड़ा सा बड़ा है ये वाला, आई I mean mean, ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, बट कोई बात नहीं, इसको मैं यहाँ से रेड कलर से लिख देता हूँ ताकि आपको ये समझ में आ जाए। ये लिख देते हैं हम टू, किस नाम से आएगा ये वाला, ये आएगा प्रोसेस ए स्टॉक के नाम से, अकाउंट के नाम से। कितना आ गया, ये था 2000 यूनिट्स था, 2000 यूनिट्स और 38661 के नाम से ये हमारे पास जो था वो मैंने लिख दिया। अब फिर वही तीन खर्चे हैं हमारे पास, तीनों खर्चों को हम यहाँ पे लिख देंगे। क्या-क्या खर्चे हैं वो खर्चे मैं लिख देता हूँ। टू सबसे पहले दे रखा है, अ, मटेरियल है मेरे पास, उसके बाद टू लेबर है और टू वर्क्स एक्सपेंसेस है। ये तीन खर्चे हैं मेरे पास, 3000, 8000 और 1000। ये तीन खर्चे हैं, ये तीनों के तीनों हमने लिख दिए। इसके बाद दे रखा है मुझे क्वेश्चन में बाय Normal wastage, by normal wastage. अगर मैं बात करूं नॉर्मल वेस्टेज कितनी है, तो नॉर्मल वेस्टेज है मेरे पास यहां पर, याद रखना जो भी इनपुट होगा क्वेश्चन में था, इनपुट है 2000, ये वाला यूनिट्स, इसका 5% मेरा इस बारी वेस्टेज होगी और वो हो गई 100, और at the rate of process इसका भी 1 के अकॉर्डिंग ही था, तो ये यहां पर आ जाएगा 100 ही आ जाएगा। समझ में आ गया होगा ये वाला पॉइंट, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये आ गया। अब ये प्रोसेस की मेरी एक्सपेंसेस हो गई, ये बच गया। अब यहाँ पर कितना दे रखा है, यहाँ पर है मेरे पास 2000, 100 मेरे खराब हो जाएगी तो बचनी चाहिए थी 1900, जबकि मेरे पास आउटपुट जो बचा है, आउटपुट कितना बचा है, अगर आप आउटपुट की बात करेंगे तो बच गया प्रोसेस बी का 1925, 25 ज्यादा बच गया, आप देख सकते हैं ये आ गया 1925, 25 ज्यादा है। अगर ज्यादा होता है तो हम इसे लिखते हैं टू एबनॉर्मल इफेक्टिव, और ये मेरा आ जाएगा बैलेंस इन फिगर के नाम से। एबनॉर्मल इफेक्टिव आ गया बैलेंस इन फिगर, और वो कितना है, वो आ गई 25 यूनिट्स आ गई, ठीक है। और अब यहाँ पे हम लिख देंगे वही एंट्री जैसे हमने पहले लिखी थी, यहाँ लिख देंगे by process, by process B stock के नाम से, बाय प्रोसेस बी स्टॉक के नाम से, और यहाँ पे हम कर देंगे अपना अकाउंट को क्लोज। अब वही बनेगा वर्किंग नोट एक छोटा सा, इसे वर्किंग नोट कह लो या इसकी कैलकुलेशन कह लो, एक ही बात है। ये हो जाएगा abnormal effective, abnormal effective per unit cost कितना हो गया abnormal effective per unit cost में। अगर मैं बात करूं सिंपल सी, तो यहां देखेंगे इसका टोटल किया, टोटल कितना आ गया, प्लस 3000 प्लस 8000 प्लस 1000, तो ये आ गया 50। मैंने कर लिया है, आप भी कर लें, 5661 माइनस में 100 is equal to 5561 के अपॉन में 2000 माइनस में 100, तो डिवाइडेड बाय 1900 माइनस में 100 और डिवाइडेड बाय 1900, तो ये आ गया 26.611। एक बार चेक कर लें क्योंकि इसकी कैलकुलेशन काफ़ी, अ, पॉइंट्स में है, तो बिल्कुल ठीक है। 26.611 ये आ गया, ठीक है। इसकी पर यूनिट कॉस्ट आ गई, ये देख सकते हैं आप, ये वाला मैंने लिख दिया है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद अब हम चलते हैं, अब इसको हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा 25 इंटू में 26.611, तो ये आ गया 665 आ गया, तो ये तो हो गया 665, तो ये यहाँ पर आ जाएगा 2025 और ये आ गया 51326, 2025 और ये आ जाएगा 1925, ये गिवन है 51326, और ये हमारा यहाँ पर पर यूनिट में निकलेगा। इसमें से 100 माइनस कर दिया तो ये आ जाएगा हमारे पास 51226, और पर यूनिट में निकालने के लिए इसको इससे डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे कॉस्ट आ जाएगी, तो ये आ गया 26.611 ही है, ठीक है। ये देखेंगे आप, क्योंकि 09 है तो राउंड ऑफ करके 1 कर दिया, ये मेरे पास आ गई। क्लियर हो गया होगा। अब हम क्या करते हैं इसके बाद, अब हम बनाएंगे इसका ये वाला अकाउंट। थोड़ा टाइम जरूर लग रहा है लेकिन कोशिश कर रहे हैं हम कि आपको अच्छे से समझ में आए। सबसे पहले तो यहाँ पे भी वही लिखेंगे to balance BD. Balance BD कितना है प्रोसेस बी का, प्रोसेस बी के स्टॉक का बैलेंस है 300 और 27 के अकॉर्डिंग है तो 8100 का ये आ गया। इसके बाद ये यहाँ से शिफ्ट होके यहाँ पर आएगा, तो शिफ्ट हो रहा है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसको टू किस नाम से, प्रोसेस बी के नाम से। यह आ गया 1925 और 51226, ये आ गया। अब इसके बाद यहां पर आएगा बाय प्रोसेस सी के नाम से आएगा ये बैलेंस इन फिगर करके, और यहां पर ये आ जाएगा बाय बैलेंस सीडी, और बैलेंस सीडी है हमारे पास 400 यूनिट्स, ये क्वेश्चन में मेंशन है, जिसका रेट जो है वो वही वाला उठाएंगे 26.611 के अकॉर्डिंग। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, 400 इंटू में 26.611, तो ये आ गया 10644, 10644, और ऊपर आ जाएगा बैलेंस इन फिगर, और ये कर देंगे हम अकाउंट क्लोज। तो 2522 और ये आ गया 263 और 51 और 8 61, 51 और 8 59, सॉरी नीचे लिख देता हूँ 59326, ये बच गया। और इसमें से माइनस कर दिया 10644, तो ये बच गया 48682, और ये यूनिट्स है मेरे पास 2225 59326, 2225 माइनस 400 किया तो ये आ गया 1825। ये मेरे पास बन गया सेकंड प्रोसेस का स्टॉक। अब बनाएंगे थर्ड। थर्ड में क्या होगा, सबसे पहले लिखेंगे टू प्रोसेस बी स्टॉक के नाम से, और वो आ गया 1825, और यहाँ पर है forty eight, forty eight six eighty two, ये आ गया मेरे पास। ठीक है, अब जो खर्चे हैं तीन, वो खर्चे लिख लेते हैं। सबसे पहले था टू मटेरियल, टू लेबर और टू वर्क्स एक्सपेंसेस। ये है मेरे पास तीन खर्चे हैं। अमाउंट उसका लिख लेते हैं। अमाउंट है 2000, 6000 एंड 3000। 2000, 6000 एंड 3000, ये लिख लिया हमने। अब इसमें लिखेंगे by normal wastage, by normal wastage. Normal wastage है 1825 का, इस बार दे रखा है 10%, 1825 का 10%, तो पॉइंट में तो लिखेंगे नहीं, तो 183 लिख देते हैं, और एट द रेट ऑफ दे रखा है 4 के अकॉर्डिंग, तो 183 इंटू 4 किया तो ये आ गया 732 आ गया। इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पर आ जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करा है। ठीक है, अब चलिए ये तो हमारे पास यहाँ पर आ गया। अब हमें वेस्टेज देखनी पड़ेगी कितनी है। यहाँ देखेंगे 1825 माइनस 183, तो कितना बच गया, 1642 बचना चाहिए था, 1642 बचना चाहिए था। और मेरे पास अगर यहाँ पे देखें बचा कितना है आउटपुट, बचा है 1590, माइनस 1590 देखें तो 52 यूनिट्स जो है मेरी और एक्स्ट्रा खराब हो गई। तो यहाँ पर आ जाएगा बाय एबनॉर्मल वेस्टेज, ये बैलेंसिंग फिगर करके आएगा। कितनी, 52 आ गया। कितना आ गया, 52। और अब क्या होगा, अब इसके बाद यहां पर आएगा बाय प्रोसेस सी स्टॉक के नाम से, प्रोसेस सी स्टॉक के नाम से। अब वो कितना होगा अगर मैं उसकी बात करूं तो यहां पर दे रखा है मुझे नाइन फिफ्टीन नाइन्टी, और रेट हम यहाँ पे निकाल ही लेंगे इसका, वो हम बता देंगे। चलिए यहाँ पे लिखते हैं, अ, Abnormal wastage per unit cost, इसका टोटल किया तो आ गया fifty nine six eighty two, fifty nine six eighty two, ये आ गया eighteen twenty five, eighteen twenty five और fifty nine six eighty two ये आ गया। माइनस कर दिया seven thirty two, minus seven thirty two, तो आ गया fifty eight nine five zero के अपॉन में eighteen two five minus one eighty three, तो ये आ गया था सिक्सटीन फोर्टी टू, ये आ गया था डिवाइडेड बाय सिक्सटीन फोर्टी टू, तो ये आ गया thirty five point nine zero one, ये आ गया thirty five point nine zero one. ठीक है, अब इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, thirty five point nine zero one into में फिफ्टी टू, तो ये आ जाएगा one eight six seven, one eight six seven ये आ गया। अब जो बैलेंसिंग फिगर बचेगा वो यहाँ से आ जाएगा fifteen six eighty two minus में कर दिया सेवन थर्टी टू और माइनस कर दिया एटीन सिक्स सेवन, तो ये बच गया fifty seven zero eighty three ये बच गया। और पर यूनिट कॉस्ट निकालने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं, इसको इससे डिवाइडेड बाय फिफ्टीन नाइन्टी, तो भी यही बचा thirty five point nine zero one, यही बचेगा। समझ में आ गया होगा जो मैं कर रहा हूं, राउंड ऑफ करके चल रहा है ये वाला क्वेश्चन। अब हमारा लास्ट है इसका स्टॉक, तो ये आ जाएगा सबसे पहले to balance BD. Balance BD कितना है यहाँ पे, अगर हम बैलेंस बीडी की बात करें तो वो दे रखा है मुझे क्वेश्चन में फाइव हंड्रेड यूनिट्स है, थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव के अकॉर्डिंग तो आ गया एटीन टू फाइव जीरो। फिर उसके बाद लिखेंगे यहाँ से टू किस नाम से, जो यहाँ शिफ्ट होके आता है, यह आ गया प्रोसेस सी के नाम से, वो आ गया फिफ्टीन नाइन्टी और fifty seven zero eighty three. अभी ना क्लोजिंग में कुछ भी नहीं दे रखा, मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पे ना क्लोजिंग नहीं है क्वेश्चन में, यहाँ पे क्लोजिंग नहीं है, तो जो भी स्टॉक है वो पूरा का पूरा क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा इस बारी बाय फिनिश गुड्स के नाम से, बाय फिनिश गुड्स के नाम से, ठीक है। ये यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। ये आ गया 2090, 57083 प्लस 18250, तो ये आ गया 75333, ये बच गया बस। और फिनिश गुड्स में ये आ जाएगा मेरा पूरा का पूरा, अ, 2090, ये एक तरीके से टोटल बैलेंसिंग फिगर कह लो या टोटल कह लो, बस ये वाला, और 75333, और ये अकाउंट हो गया क्लोज। पूरी बुक का सबसे बड़ा क्वेश्चन है ये वाला, जिसमें सबसे ज्यादा अकाउंट बनते हैं। 6 तो हम बना चुके हैं, अभी 3 अकाउंट बनाने बाकी है। ये मेरा हो गया, यहाँ पर सारे अकाउंट मेरे क्लोज हो गए। अब रह गए हैं मेरे पास जो हम नॉर्मल एबनॉर्मल बनाते हैं, अब हम उनकी बात करते हैं। सबसे पहले नॉर्मल वेस्टेज की बात करेंगे तो ये आ जाएगा, अगर हम यहाँ पे देखें तो सबसे पहले आ जाएगा टू प्रोसेस ए, प्रोसेस बी और टू प्रोसेस सी। ये तीनों की तीनों मेरे पास है। अरे एबनॉर्मल है ना, सॉरी मैंने नॉर्मल समझ के एंट्री कर दी, कोई बात नहीं। ये है मेरे पास एबनॉर्मल ए में है, बी में नहीं है और सी में है। मैंने एबनॉर्मल बना रहा हूं तो मैंने थोड़ दिए कर दिए, चलो कोई बात नहीं। हाँ, ए और सी में है तो ए और सी के लिख लेंगे। ए में कितनी है और सी में कितनी है वो लिख लेते हैं। ए में है मेरे पास 40, 40 के अकॉर्डिंग है और सी में 183, 40, 40 के अकॉर्डिंग है, 183 है 732 की, ठीक है। ये मेरे पास दो गिवन है। अरे यार एक सेकंड यार, फिर मैंने गड़बड़ कर दी। नॉर्मल एबनॉर्मल में 10 है, शिट क्या कर रहा हूं मैं, ओ शिट, 10 है 194, और और सी में है 52 है 1867 की, 52 है 1867 की। ये थोड़ा सा ठीक कर लेना यार, ये मैंने बिल्कुल ही गड़बड़ हो गई, चलो कोई बात नहीं, ये आ गया। अब मैंने कहा था इसको हम लिखते हैं इस एंट्री को बाय सेल प्रोसीड के नाम से, ए और सी की एट the rate of वो हम ले लेंगे, यूनिट सेम है 10 है और 52 है। एट the rate कितना है, सी का है 4 के अकॉर्डिंग ये रहा और उसका 1 के अकॉर्डिंग है, तो ये 1 के अकॉर्डिंग और 4 के अकॉर्डिंग, तो ये आ गया 10 का और फिफ-, 208 का, तो ये यहाँ पर आ जाएगा by costing P and L account के नाम से लॉस बैलेंस इन फिगर। ये आ गया 62 और ये चेक करना पड़ेगा 194 प्लस 1867, तो ये आ गया 2061 माइनस, ये तो 62 है ही, माइनस कर दिया 10 और माइनस 208, तो ये आ जाएगा 1843, 2061 का ये आ गया। क्लियर हो गया। ये सबसे पहले बन गया एबनॉर्मल, थोड़ी सी मेरे से मिस्टेक हो गई है, उसको आप ठीक कर लें। अब है एबनॉर्मल इफेक्टिव। एबनॉर्मल इफेक्टिव आया था मेरा प्रोसेस बी के अंदर, तो पहले वही देख लेते हैं। एबनॉर्मल इफेक्टिव था 25 यूनिट है 665 के अकॉर्डिंग, यहाँ से आ जाएगा बाय प्रोसेस बी के नाम से है, कितना है 25665 के नाम से। और मैंने बताया था इसके एंट्री हम क्या लिखते हैं, टू नॉर्मल वेस्टेज के नाम से, और एट the rate same ही लिखेंगे हम जो होता है हमारा, ये 25 और ये 1 के अकॉर्डिंग है, तो 25 का ही आ गया, तो ये आ जाएगा to costing P and L के नाम से आ जाएगा प्रॉफिट, और ये बैलेंस इन फिगर आ गया 25,665 640, ये आ गया 25,665, ये आ गया। अब इसके बाद लास्ट और फाइनल है मेरे पास नॉर्मल वेस्टेज। नॉर्मल वेस्टेज अब हम लिखेंगे वही to process A, to process B और टू प्रोसेस सी। ये है हमारे पास यूनिट्स। मैंने वैसे ऊपर से पहले देखी थी बट अब देख लेते हैं। यही एंट्री मैं पहले कर रहा था, 40 यूनिट्स है, 40 के अकॉर्डिंग, 100 100 के अकॉर्डिंग। चलिए पहले यहाँ लिख लेते हैं 40 40 के अकॉर्डिंग, 100 100 के अकॉर्डिंग, 183 732 के अकॉर्डिंग। ये थी हमारे पास जो थी। अब यहाँ पे हम लिखते हैं इसको बाय सेल्स के नाम से, बाय सेल प्रोसीड के नाम से, बाय सेल्स प्रोसीड के नाम से ए बी और सी। और यहाँ पे ना एट the rate भी लिख लेते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे ध्यान से समझना। इफेक्टिव देखो बी में थी, जिसमें इफेक्टिव होगा उसको हमें ध्यान से समझना पड़ेगा। इफेक्टिव है 25, तो हमने नॉर्मल में से वो 25 को माइनस करके लिखना होता है, ये याद रखना, मैंने पहले भी बताया था। जैसे ए का तो है 40 40 आ जाएगा, सी का 183 है 183 आ जाएगा, रुपीज 114 है वो का वही रहेगा। बीच वाले का भी मैं बता रहा हूँ क्या होगा, ये आ गया 40 और ये आ गया 732। जो ये बीच वाला है इसके अंदर गड़बड़ है। इसके अंदर क्या है, मेरे पास थी बीच में 100 में से 25 माइनस हो गए तो बच गए 75, और ये 75 के अकॉर्डिंग ही आएगा। और यहाँ पर आ जाएगा बाय एबनॉर्मल इफेक्टिव के नाम से, कितनी 25 यूनिट्स ये आ जाएगी और 25 की ही ये आ गई, ये याद रखना। ये एबनॉर्मल में ये रहा, ये रहा 25 25, ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया। समझ में आ गया? आप यहाँ देख सकते हैं, ये रहा, आपको क्लियर हो जाएगा यहाँ से। ये, ये देखिए, ये वाला लाल कलर से मैंने लिखा, यहाँ पे शिफ्ट कर दिया और बस अकाउंट कर देंगे क्लोज, बस। तो ये आ गया 183 प्लस 100 प्लस 40, तो ये आ गया 323, 323, 100 प्लस 40 प्लस 732, तो ये आ गया वन वन Forty plus hundred plus seven thirty two, तो ये आ गया एट सेवन टू और ये आ जाएगा एट सेवन टू, ये आंसर आ गया। समझ में आ गया होगा। ये हमारी पूरी बुक का सबसे बड़ा क्वेश्चन था जिसके अंदर नौ अकाउंट हमने बनाए हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आपको समझ में आना बहुत ज़रूरी था और मेरे हिसाब से आपको ये समझ में भी आ गया होगा। ठीक है, ये जो मैंने आपको बताया है ये वाला आप देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना बहुत है। नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं आपको कराऊंगा इससे नेक्स्ट क्वेश्चन, और वो क्वेश्चन मतलब आप मार्क कर लेना, अपने टेन इयर्स में देख लेना, स्पेशली प्रोग्राम्स के बच्चों को तो लास्ट दो तीन साल के उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर पेपर में आता है क्वेश्चन। ऑनर्स के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में उस क्वेश्चन के साथ।